Hello everyone, welcome to world updates. मैं हूं shashank lakhera. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल जो है सब्सक्राइब कर दो ना। अगर हम बात करें इंडियन बॉर्डर्स की, इंडिया बहुत सारे देशों के साथ जो है अपनी बॉर्डर शेयर करता है। भारत सबसे लंबी बॉर्डर शेयर करता है बांग्लादेश के साथ, लेकिन दूसरे नंबर पे अगर आप देखोगे तो आपको china देखने को मिलेगा। china से हम लगभग 3488 किलोमीटर की जो बॉर्डर है, मतलब 3488 किलोमीटर की जो बॉर्डर है वो यहाँ पे शेयर करते हैं। एक तरफ china है, एक तरफ पाकिस्तान है, दोनों तरफ से ही इंडिया को बहुत ज़्यादा टेंशन है। और ऑलरेडी china के साथ हम एक वॉर लड़ चुके हैं 62 में, और पाकिस्तान के साथ भी जो है हमने कई सारे वॉर लड़े हैं। और इंडिया china के बीच में कई सारे स्टैंड ऑफ भी हमने देखे। गलवान वैली का क्लैश हुआ, कई सारे क्लैशेस के बारे में आपने पढ़ा भी। और अभी भी अगर आप देखोगे तो लद्दाख में स्टैंड ऑफ बने हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, लद्दाख, इन सब जगहों पे china जो है अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है बिल्कुल यहाँ पे डेवलप कर रहा है। इनफैक्ट लद्दाख में तो ये भी कहा जाता है कि china जो है अपनी पोस्ट के पास तक यहाँ पे ट्रेन भी लेके आ चुका है। मतलब अगर कल को वॉर होती है तो china इजिली जो है अपने वेपन्स को अपनी आर्मी तक जो है यहाँ पे पहुंचा सकता है। और कई सारी सैटेलाइट इमेजेस ये बताती हैं कि china अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है बिल्कुल यहाँ पे डेवलप कर रहा है। ये अगर आप इमेज देख रहे हो तो अगस्त 2019 में कुछ इस तरीके का दिखता था। नवंबर 2020 में china ने अरुणाचल प्रदेश में पूरा एक विलेज बसा दिया। इसके बाद अगर मैं बात करूं लद्दाख की, तो लद्दाख के पास भी आपको कुछ इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। ये आप देख रहे हो गलवान रिवर ना, गलवान रिवर के पास भी आपको कई सारे कंस्ट्रक्शन जो है देखने को मिलेंगे। और कई सारी रिपोर्ट्स तो यहाँ पे ये भी बताती हैं कि आने वाले समय में इंडिया के बहुत सारे क्लैशेस जो है बिल्कुल चाइनीज ट्रुप्स के साथ हो सकते हैं लद्दाख में। अब इन सबको देखते हुए भारत की सरकार china पे बहुत ही ज़्यादा जो है ध्यान दे रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ताकि हम जो एम्यूनेशंस हैं वो सब जो है अपने सैनिक तक यहाँ पे पहुँचा पाए। मान लो कल को वॉर होता है तो ईजिली हमारे पास एक्सेस होना चाहिए। इन सबको देखते हुए भारत की सरकार ने रिसेंटली एक प्रोजेक्ट को जो है यहाँ पे लॉन्च किया जो कि वर्ल्ड की हाईएस्ट टनल है। ये फर्स्ट पोस्ट का आर्टिकल भी है। India to boost Ladakh defence against China, Pakistan with world highest tunnel and Shinkula. तो शिंकुला जो पास है वहां पे वर्ल्ड की हाईएस्ट टनल को जो है कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है इसको कंस्ट्रक्ट करेगा। ये 4.1 किलोमीटर की जो है टनल होने वाली है। रिसेंटली भारत की सरकार ने जो है इसको अप्रूवल दिया है। और देखिए जैसे यहाँ पे ये अनाउंस हुआ ना कि भारत की सरकार ने अप्रूव किया इस प्रोजेक्ट को, तो आनंद महिंद्रा ने यहाँ पे ट्वीट किया और जय हो कहा कि जी हाँ बिल्कुल इंडिया को अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है बिल्कुल यहाँ पे डेवलप करना चाहिए क्योंकि china कंटिन्यूअसली रैपिड एक्सपांशन जो है कर रहा है। और देखिए इसका दूसरा रीजन यहाँ पे ये भी है कि भारत की सरकार आज के समय यहाँ पे पूरी कोशिश कर रही है कि हम लद्दाख के जो लोग हैं उनकी लाइफ को बहुत ही अच्छी बना दें, मतलब उनकी लाइफ जो है बहुत ज़्यादा ईजियर बना दें। इसलिए भारत की सरकार यहाँ पे ये भी कोशिश कर रही है कि हम लद्दाख को जो है भारत से जोड़ने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जितने जो टनल्स हो सकती हैं उनको यहाँ पे डेवलप कर पाएँ, ताकि हमारे पास एक ऑल वेदर कनेक्टिविटी होना चाहिए। और देखिए आपको पता ही है 2019 के बाद से जब से लद्दाख और जम्मू कश्मीर को अलग किया गया, उसके बाद लद्दाख के लोग जो है यहाँ पे फाइट भी कर रहे हैं कि हमको जो है फुल स्टेटहुड मिलना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे अगर आप देखोगे तो कनेक्टिविटी की बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। जी हाँ, इसके कई सारे रीजंस हैं। पहला तो जो बर्फबारी होती है उसमें कई टनल्स जो है यहाँ पे बंद हो जाती है, रोड पूरे तरीके से यहाँ पे जाम हो जाती हैं, तो वहाँ पे चीज़ों की भी जो है कई बार शॉर्टेज हो जाती है। और देखिए अगर हम बात करें इस टनल की, तो ये टनल आपको जो है हिमाचल प्रदेश पे देखने को मिलेगी, ये आप देख सकते हो ना। तो ये जो शिंकुला पास है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा हिमाचल प्रदेश और लद्दाख में। देखिए मेनली यहाँ पे होगा क्या कि ये जो टनल है ना, ये टनल हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को जो है पूरे तरीके से यहाँ पे ज्वाइन करेगी। ये ऑल वेदर जो है टनल होगी, मतलब सभी वेदर्स में जो है हम इसको एक्सेस कर पाएंगे। और शिंकुला पास को कई बार यहाँ पे शिंकुला पास भी बोला जाता है, तो बेसिकली आपको जो है कंफ्यूज यहाँ पे नहीं होना है। ये एक माउंटेन पास है, पास मतलब दो माउंटेन के बीच का एक रास्ता आपको देखने को मिलेगा जो कि लद्दाख और हिमाचल प्रदेश के बॉर्डर पे है। ये जो टनल है ये 4.1 किलोमीटर की होने वाली है, जो मनाली, दरचा, पदम, निमू रोड इन सबको जो है यहाँ पे ज्वाइन करेगी। और ये जो टनल है 16,703 फीट की ऊंचाई पे बनाई जाएगी। और देखिए ये indian army को और लद्दाख के लोगों को, हिमाचल प्रदेश के लोगों को एक ऑल वेदर कनेक्टिविटी जो है यहाँ पे प्रोवाइड करेगी। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोलो कि indian army को इससे बेनिफिट होगा क्या? देखो इस मैप में आपको काफी सारी चीजें यहाँ पे समझ में आ जाएंगी। देखिए ये है Kargil, और Kargil के पास ही आपको जो है नींबू देखने को मिलेगा। नींबू बेसिकली एक जगह है। अब ये जो टनल है ना, ये Kargil के पास आके जो है यहाँ पे खुलेगी। मतलब आप ये समझो कि हमारे पास एक इजीली यहाँ पे एक्सेस होगा ताकि हम पाकिस्तान बॉर्डर, इसके साथ साथ china बॉर्डर पे जो है यहाँ पे नजर रख पाए, मतलब इजीली जो है एक्सेसिबल होगा। और ये टनल 2025 तक जो है बन के यहाँ पे रेडी हो जाएगी। इसकी कॉस्ट होगी 1600 करोड़। भारत की सरकार 1600 करोड़ रुपए यहाँ पे खर्च करेगी और इस टनल को जो है यहाँ पे डेवलप किया जाएगा। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है इसको डेवलप करेगा। पहाड़ी इलाकों में जो है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है रोड्स को यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करता है। इसके बाद अगर हम बात करें हाईवेज की, तो उसके लिए NHAI, national highway authority of India जो है उस पर काम करता है। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोलोगे कि इसका इंपॉर्टेंस है क्या, इस टनल से हमको बेनिफिट यहाँ पे होगा क्या? देखो पहली बात तो आपको यहाँ पे ये समझना होगा कि china ने ऑलरेडी अपने J-20 जो स्टेल्थ फाइटर है, मतलब पांचवी पीढ़ी के जो लड़ाकू विमान है, china बॉर्डर पे जो है तैनात करके रखे हुए हैं। वही अगर हम बात करें भारत की, तो भारत के पास उतना इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे है नहीं, इसलिए जो है इंडिया एक ऑल वेदर कनेक्टिविटी के लिए जो टनल्स हैं उनको यहाँ पे डेवलप कर रहा है, ताकि आने वाले समय में अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो हम अपने आर्मी को जो है वहाँ पे डिप्लॉय कर पाएँ। क्योंकि देखिए कई सारे क्लैशेस जो हैं ऑलरेडी china के साथ हमारे हो चुके हैं और अभी भी आपको स्टैंड ऑफ देखने को मिलेगा। और देखिए ऐसा नहीं है कि भारत की सरकार सिर्फ इसी प्रोजेक्ट को यहाँ पे अप्रूव करी है, नहीं, बहुत सारे और भी हेलीपैड्स हैं, सोल्जर्स के लिए एकोमोडेशन है, टनल्स हैं, ब्रिजेस हैं, वो सब आपको देखने को मिलेंगे। मतलब भारत की सरकार आज के समय china का जो एग्रेसिव बिहेवियर है, जो इनकी एक्सपांशन की पॉलिसी है, उसको काउंटर करने के लिए बहुत सारे जो है मेजर ले रही है और ये उनमें से एक है। आने वाले समय में आपको कई सारे और भी प्रोजेक्ट जो है बिल्कुल यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो मेनली इस टनल से indian army को बहुत ही ज़्यादा जो है बेनिफिट यहाँ पे होने वाला है। आने वाले समय में हम बेसिकली हमारे जो आर्मी मैन है, आर्मी पर्सनल है, इसके साथ जो वेपन्स हैं, उनका जो है हम इजीली यहाँ पे डिप्लॉयमेंट कर पाएंगे। तो एट लास्ट I hope आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा ज़रूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।